देखिए class 10th के Chapter 8 का जो Example 8 है, क्वेश्चन में हमसे बोला गया है if sine A minus B is equal to one upon two, cos A plus B is equal to one upon two, A plus B is greater than zero and less than equal to ninety से, तो find angle A and B. तो देखिए यहाँ पर हमें क्या करना है, ए और बी की वैल्यू निकालनी है जो कि साइन ए माइनस बी और कॉस ए प्लस बी में आ रहे हैं। देखिए जब हम इसका सॉल्यूशन करेंगे तो हमारे जो यूज़ की जो चीज़ें हैं, एक तो वो ये है sine A minus B is equal to half और cos A plus B is equal to half है। हम इसका कोई यूज़, अ, क्वेश्चन को सोल्व करने में नहीं करते हैं, ठीक है। तो चलिए इसका सॉल्यूशन, अ, कर लेते हैं, निकालते हैं यहाँ से हम ए और बी की वैल्यू को। तो सबसे पहला काम हम यहाँ पर क्या करेंगे, जो चीज़ हमें गिवन है sine A minus B is equal to half, हम इसको लिख लेंगे सबसे पहले sine A minus B is equal to half, ठीक है। अब देखिए यहाँ से हम क्या करेंगे, साइन ए माइनस बी को तो आप ऐसे ही रखें, ये जो हाफ होता है, हाफ को अगर हम लिखना चाहें साइन थर्टी डिग्री तो लिख सकते हैं, क्योंकि साइन थर्टी की वैल्यू हाफ होती है। अब हम दोनों तरफ से साइन से साइन काट देंगे, हट जाएगा यहाँ से साइन से sine, A B A minus B is equal to आ जाएगा थर्टी डिग्री। इक्वेशन हमारे पास आ चुकी है फर्स्ट, ठीक है। इसी तरीके से जो ये cos A plus B is equal to half given था, अब हम यहाँ पर इसको ले लेंगे, cos A plus B is equal to कितना है हमारे पास, हाफ। अब कॉस ए प्लस बी को आप ऐसे ही रख लीजिए, और जो हाफ है, हाफ को अगर मैं लिखना चाहूँ cos sixty degree, cos sixty degree की वैल्यू हाफ होती है, तो हाफ की जगह मैं कॉस सिक्सटी रख सकता हूँ। कॉस से कॉस ख़त्म हो जाएगा, यहाँ से हम देखेंगे कि A plus B is equal to कितना आ जाएगा, सिक्सटी डिग्री। सिक्सटी इक्वेशन कितनी आ गई हमारे पास, टू, ठीक है। अब क्या करेंगे हम यहाँ से, अब दोनों इक्वेशन को हम यहाँ पर साथ में ले लेंगे, A minus B is equal to thirty degree. अब आपने चैप्टर थ्री, अ, चैप्टर थ्री जो है, अ, pair of linear equation in two variables, वहाँ से एलिमिनेशन मेथड, सब्स्टिट्यूशन मेथड वगैरह ये सीखे हुए हैं। उनमें से किसी भी मेथड से हम इन दोनों को सॉल्व करेंगे, दोनों इक्वेशंस को, और यहाँ से ए और बी की वैल्यू को निकाल लेंगे, ठीक है। मैं यहाँ पर एलिमिनेशन मेथड लगाऊंगा। जब एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करते हैं तो हमें मालूम है कि जो इक्वल वाले होते हैं अगर उनके साइन अलग-अलग हैं तो हम क्या कर देते हैं, उनको ऐड कर देते हैं। तो हम इन दोनों इक्वेशंस को यहाँ पर हम ऐड करेंगे, और जब ऐड करेंगे तो प्लस का बी है और माइनस का बी है, ये तो ख़त्म हो जाएंगे अलग-अलग साइन वाले, ठीक है। हम्म, ये बी से बी कैंसिल हो गया यहाँ पर, ए और ए कितना आ जाएगा, two A is equal to में यहाँ पर सिक्सटी और थर्टी कितना आ जाएगा, नाइन्टी। अब जब हम यहाँ पर इसको आगे लेकर के चलेंगे तो देखिए यहाँ पर ए की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी नाइन्टी और अपॉन में टू, टू से ही कट जाएगा फोर्टी फाइव टाइम। हम जब आगे इसको लेकर के चलेंगे तो ए की वैल्यू तो फोर्टी फाइव आ चुकी है। अब हम क्या करेंगे, ए की वैल्यू किसी एक इक्वेशन में यहाँ पर रख देंगे, तो put इन इक्वेशन फर्स्ट या सेकंड किसी में भी, ठीक है। तो फर्स्ट क्या थी हमारे पास, A minus B is equal to thirty degree, equation first था ए, ए की वैल्यू कितनी आई है फोर्टी फाइव माइनस बी हमारे पास ऐसी रखेंगे थर्टी ऐसी रहेगा, माइनस बी को आप ऐसी रख लीजिए थर्टी और इधर आकर के माइनस का फोर्टी फाइव हो जाएगा, minus B is equal to एक प्लस एक माइनस तो माइनस होंगे, फोर्टी फाइव में से थर्टी जाएगा तो माइनस के फिफ्टीन बच जाएंगे, माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, बी की वैल्यू देखेंगे तो फिफ्टीन आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास ए की वैल्यू आ चुकी है फोर्टी फाइव डिग्री और जो बी है हमारे पास उसकी वैल्यू आ चुकी है हमारे पास फिफ्टीन डिग्री, ठीक है। तो ये हमारे जो है इसकी वैल्यू आ चुकी है, इसका आंसर आ गया।